Hello friends, welcome back to my channel. पहले हम nifty 50 का chart analysis करेंगे एंड देखेंगे कि nifty 50 ने लास्ट वन ईयर पे कितना रिटर्न जनरेट करके दिया। बॉटम में मैंने nifty 50 का मंथली चार्ट अटैच किया तो यहाँ पे एक सिंगल कैंडल एक मंथ का प्राइस रिप्रेजेंट किया एंड return calculation के लिए मैंने मार्च 21 से लेके मार्च 22 का डाटा एनालिसिस किया। nifty 50 का लास्ट वन ईयर का लो है 14,125। मैंने simplicity purpose round figure consider किया एंड ये लो फॉर्मेशन हुआ था मार्च 2021 पे एंड nifty 50 का लास्ट वन ईयर का हाई है अराउंड 18,600 पे एंड ये हाई फॉर्मेशन हुआ था अक्टूबर 2021 पे। तो अगर आप nifty 50 का लास्ट वन ईयर का रिटर्न कैलकुलेट करेंगे तो nifty 50 ने लास्ट वन ईयर पे 31.7 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न जनरेट करके दिया एंड nifty 50 का 14 मार्च 2022 का क्लोजिंग प्राइस है 16,871 पे। तो अगर आप टॉप से देखेंगे तो nifty 50 9.3 परसेंट डिस्काउंट पे ट्रेड हो रहा है अभी। तो चलिए अभी nifty 50 का chart analysis करते हैं। तो ये nifty 50 का वीकली टाइम फ्रेम चार्ट। तो nifty 50 के लिए 16,840 एक इम्पॉर्टेंट लेवल था क्योंकि ये लेवल पे nifty 50 ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया था एंड प्राइस वहाँ से ऊपर गया था। बट रिसेंटली nifty 50 ने ये लेवल को ब्रेक डाउन किया था एंड एक फ्रेश लो फॉर्मेशन किया था अराउंड 15,675 पे। एंड 14 मार्च 2022 पे निफ्टी ने 16,840 का जो लेवल था उसको रिक्लेम किया एंड प्राइस उसके ऊपर क्लोजिंग किया। जैसे आप सभी को पता है कि niftybees nifty 50 का रिप्लिका है and niftybees and nifty 50 relatively same movement करता है। And Nippon India niftybees price के लिए आपको nifty 50 का जो स्पॉट प्राइस है उसको अगर 100 से डिवाइड करेंगे तो निप्पॉन इंडिया niftybees का एक शेयर का प्राइस निकलते। तो नीचे आपको niftybees का मंथली चार्ट दिखेगा एंड ऊपर आपको niftybees का लास्ट वन ईयर का डाटा दिखेगा। तो niftybees का लास्ट वन ईयर का लो था अराउंड 146 पे एंड ये लो फॉर्मेशन हुआ था मार्च 2021 पे।
एंड niftybees का वन ईयर हाई है अराउंड 199 और ये हाई फॉर्मेशन हुआ था अक्टूबर 2021 पे। तो आपको nifty 50 एंड niftybees का प्राइस एंड चार्ट में थोड़ा डिफरेंस दिखेगा। इसका रीज़न ये है कि niftybees में थोड़ा लिक्विडिटी इशू रहता है, उसके लिए थोड़ा स्लिपेज आता है प्राइस में। इसके लिए मैंने एनालिसिस पर्पस वीक्स को कंसिडर नहीं किया। तो niftybees ने लास्ट वन ईयर पे अराउंड 36.3 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न जनरेट करके दिया। Due to liquidity issue niftybees and nifty 50 का रिटर्न में भी आपको थोड़ा डिफरेंस दिखेगा। जैसे हमने nifty 50 का price action analysis किया तो उसके बेसिस पे फिर मैंने niftybees का सपोर्ट निकालने के लिए ट्राई किया एंड उसके हिसाब से फिर niftybees का पहला सपोर्ट आ रहा है 177.75 पे एंड सेकेंड सपोर्ट आ रहा है 170.5 पे, जो कि अभी रिसेंट लो था। एंड niftybees का पहला सपोर्ट अगर आप रिसेंट हाई से कैलकुलेट करेंगे तो 10.7 परसेंट डाउन में है एंड सेकेंड सपोर्ट 14.3 परसेंट डाउन में है टॉप से। तो एनालिसिस के हिसाब से niftybees का पहला buying range आ रहा है 177 से लेके 178 के रेंज में एंड सेकेंड बाइंग लेवल आ रहा है 170 से लेके 171 के रेंज में। तो अगर आप niftybees में swing trading and monthly return generate करना चाहते हैं तो फिर आप सपोर्ट लेवल पे थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी बाय कर सकते हैं एंड जैसे रेसिस्टेंस के नज़दीक आते हैं तो वहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। और जैसे ही आपका जो मंथली टारगेट है फोर या फाइव परसेंट का वो अचीव होता है तो फिर आप वहाँ से थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं एंड प्राइस जैसे ही थोड़ा नीचे आएगा, रिट्रेस करेगा एंड सपोर्ट लेवल पे आएगा, तब वहाँ पे आप थोड़ा नया पोजीशन बिल्ड कर सकते हैं। तो ऐसे करके आप niftybees से swing trading के ज़रिए एक फोर या फाइव परसेंट का मंथली रिटर्न जनरेट कर सकते हैं और इसमें रिस्क भी बहुत ही कम रहेगा। एंड जो लोग एक्टिव ट्रेडर नहीं है and nine to six job पे रहता है तो उन लोग कैसे सपोर्ट पे बाय करें, क्योंकि उन लोग स्क्रीन के सामने नहीं रहता है। तो उन लोग सिंपली एक काम कर सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पे niftybees वॉच लिस्ट में ऐड किया, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको क्रिएट जीटीटी दिखेगा। तो यहाँ पे आपको प्राइस फिल कर देना है, ट्रिगर प्राइस एंड प्राइस। तो यहाँ पे मैंने ट्रिगर प्राइस फॉर एग्जांपल 177 टाइप करता हूँ एंड प्राइस मैंने 178 रख दिया एंड क्वांटिटी आपके रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से रखना है एंड ऑर्डर को आपको प्लेस कर देना है। एंड जैसे ही आपका जो प्राइस है 177 एंड 178 के रेंज में आएगा तो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा।
एंड इसका जो वैलिडिटी है ये एक साल तक रहता है। एंड इसके लिए आपको मार्केट आवर्स पे एक्टिवली कुछ काम करने का ज़रूरत नहीं। एंड यहाँ से आप ऑफ मार्केट में या कभी भी आप यहाँ से एडिट या डिलीट भी कर सकते हैं ऑर्डर। तो ऐसे आप पैसिवली भी niftybees को ट्रेड कर सकते हैं।
Bankbees, Niftybees and NETFIT ETF trading strategy के ऊपर भी मैंने प्रीवियस वीडियो बनाया था, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो kindly like, share and subscribe. Thank you for watching.